राजनीति में एक नया ट्रेंड बना है हनुमान बनने का। मतलब ये कि किसी बड़े नेता को आप अपना भगवान बना लीजिए और आप उनके हनुमान बन जाइए। बाकी बिहार के तीन हनुमानों की स्थिति बहुत नाजुक है। एक हनुमान जी ने तो सार्वजनिक मंच पर यह कह दिया कि मेरा नाम रामचंद्र प्रसाद सिंह है, हम किसी के हनुमान नहीं हैं। और इसके अलावा अगर आप चिराग पासवान की बात करें तो वो भी कभी प्रधानमंत्री मोदी के हनुमान ही हुआ करते थे। इसके अलावा अगर आप Bhola Yadav जी की बात करें तो वो अभी भी शायद लालू प्रसाद यादव के हनुमान हैं। और आप इसमें से RCP Singh को हटा नहीं सकते हैं क्योंकि लमसम 15 से 20 साल तक वो नीतीश जी के हनुमान कहलाए। लेकिन अब ऐसी स्थिति आ गई है कि बिहार के तीनों हनुमानों की स्थिति ठीक नहीं है। ये लोग परेशान हैं इस बात से कि उनके जो भगवान थे वो उनको छोड़ चुके हैं और उनके राजनीतिक करियर पर भयंकर संकट मंडरा रहा है। देखिए, Bhola Yadav, RCP Singh और चिराग पासवान की कहानी आज हम फिर से आपको सुनाने जा रहे हैं। शुरू करते हैं चिराग पासवान से। चिराग पासवान नरेंद्र मोदी को अपना भगवान मानते हैं और हमेशा से कहते आ रहे हैं कि मैं तो उनका हनुमान हूं। और चिराग पासवान के 2020 के विधानसभा चुनाव में अपने भगवान के लिए जो किया वो वाकई में लाजवाब था। चिराग पासवान ने लमसम एक दर्जन सीटों पर जदयू को सीधा नुकसान पहुंचा दिया और सिर्फ और सिर्फ भाजपा के कहने पर, मतलब कि नरेंद्र मोदी जी के कहने पर। उसके बाद क्या हुआ ये आपको और हमको दोनों को याद है। उनकी पार्टी टूट गई लेकिन भाजपा ने कुछ नहीं बोला और जो चिराग पासवान की पार्टी तोड़ा वो आज केंद्र में मंत्री है। और इस तरीके से नरेंद्र मोदी जी को अपना भगवान मानने वाले और खुद को नरेंद्र मोदी जी का हनुमान बताने वाले चिराग पासवान आज कैसी राजनीति कर रहे हैं ये आपको और हमको पता है। जमीन तलाशने में लगे हुए हैं और कोशिश कर रहे हैं कि 24 और 25 के चुनाव में थोड़ा बहुत उनको कुछ हासिल हो जाए। अब आइए आप RCP Singh पर। वो आईएएस अफसर जो अपने धौंस के लिए जाना जाता था, वो आईएएस अफसर जो नीतीश कुमार के करीब उस वक्त आए जब नीतीश जी रेल मंत्री बन गए, और वो आईएएस अफसर जिसको नीतीश जी ने दो बार राज्यसभा भेजा और एक वक्त तो विपक्ष हर बात पर यह कहता था कि जदयू में अगर जाना है तो आरसीपी टैक्स देना होगा। आप समझ लीजिए, आज वही RCP Singh जमुई में कहते हैं कि हम किसी के हनुमान नहीं हैं, मेरा नाम है रामचंद्र प्रसाद सिंह और हमने जो कुछ भी हासिल किया है वो अपने परिश्रम से किया है। मतलब कि वो सीधा सीधा इस बात से इनकार कर दिए कि नीतीश कुमार उनके भगवान हैं और वो उनके हनुमान हैं। अब क्यों कर दिए ये तो आपको पता है, लेकिन हम बता देते हैं। नीतीश कुमार जी ने उनको राज्यसभा नहीं भेजा, नीतीश कुमार जी ने RCP Singh का पटना वाला आवास छीन लिया, नीतीश कुमार जी ने जदयू से उन सारे लोगों को बाहर का रास्ता दिखा दिया जो RCP Singh के गुट के नेता थे, और आज RCP Singh मात्र नाम भर के लिए जदयू में है और उनका कोई वैल्यू नहीं रह चुका है। मतलब नंबर दो वाले हनुमान का भी काम तमाम हो चुका है राजनीति में। अब तीसरे वाले पे आइए, Bhola Yadav जी। वो Bhola Yadav जी जो 2004 से लेकर 2009 तक लालू प्रसाद यादव के ओएसडी थे, और जब लालू यादव रेल मंत्री हुआ करते थे तो सारा जमीन का जो घोटाला हुआ था उसका सारा मैनेजमेंट का जिम्मा Bhola Yadav के पास था।
लालू यादव के पूरे सत्रह ठिकानों पर सीबीआई और ईडी रेड करती है, उसमें उनको कुछ नहीं मिलता है और शायद किसी ने नहीं सोचा होगा कि भोला यादव को इसी केस में गिरफ्तार किया जाएगा। और बुधवार को लालू प्रसाद यादव के हनुमान जेल के हवा खाने चले गए, रिमांड पर हैं, पूछताछ हो रही है और सबका सांस अधर में अटका हुआ है कि अगर भोला जी ने मुंह खोल दिया तब भगवान का क्या होगा। और सवाल ये उठ रहे हैं कि क्या हनुमान अपने भगवान के लिए मुंह खोलेंगे? मतलब ये कि तीसरे हनुमान भी जेल की हवा खा रहे हैं, मतलब इनका भी राजनीतिक करियर खत्म हो चुका है। मतलब बिहार के वो तीन आदमी जो अपने आप को हनुमान बता रहे थे और अपने भगवान को सर्वश्रेष्ठ मान रहे थे, उनके भगवानों ने उनका साथ नहीं दिया। ना लालू जी ने Bhola Yadav के लिए कुछ लिखा, ना नीतीश कुमार ने RCP Singh के लिए कुछ लिखा और ना नरेंद्र मोदी जी ने Chirag Paswan के लिए कुछ लिखा। मतलब ज्ञान का जो आपको इतना देर बताए हम, इसका मतलब यह है कि अपना पहचान अपने बलबूते बनाइए, राजनीति में खुद से स्थापित होना है तो खुद ही मेहनत करिए, किसी को भगवान मत मानिए। हनुमान बनने में ज्यादा फायदा नहीं है। जो पहले वाले हनुमान जी थे वो बहुत ताकतवर थे, बहुत बुद्धि था उनको। आजकल के युग में ऐसा नहीं होता है। बहरहाल आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लेके बताइए। मेरा नाम prashant rai है, आप Janta Junction देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।